आ जाते हो पटना झोला लेकर के जेई और नीट निकालने, घूम घूम कर रूम देखते हो, बहुत सारी कोचिंग्स देखते हो, बैनर होर्डिंग्स पर आधा से ज़्यादा झूठे रिजल्ट देखते हो और बिना कुछ सोचे समझे एडमिशन ले लेते हो। अच्छा है, बहुत अच्छा है। तुम्हारी यही बेवकूफ़ी, यही ना समझी तुम्हारे ही करियर के बर्बादी का तमाशा इसी खामोशी से देखती है। कुछ नहीं कहना मुझे तुम्हें, कुछ नहीं। बर्बाद होने की आदत लगी है तुमको, टाइम पर सिलेबस नहीं कराने वालों से पढ़ने की आदत लगी है तुमको, फिजिक्स के नाम पे थ्योरी पढ़ने की आदत लगी है तुमको, न्यूमेरिकल को लंबे लंबे मेथड से solve करने की आदत लगी है तुमको। अच्छा है, बहुत अच्छा है। तुम्हारे माँ बाप भी गांव में बैठ करके सोचते होंगे कि हमने अपने बच्चों को पटना में भेजा, बिहार के सबसे बढ़िया जगह पर पढ़ने के लिए भेजा, बच्चा हमारा आईआईटी और नीट निकालेगा, इंजीनियर और डॉक्टर बनेगा। साल भर बाद पता चलता है तो बच्चा यहाँ बोर्ड पास करने के लायक नहीं है। अच्छा है, बहुत अच्छा है। पटना आए और गए, खेल खत्म। क्यों आए मालूम नहीं, सिलेबस में क्या पढ़े मालूम नहीं, सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ मालूम नहीं। ये बहुत बड़े बड़े कोचिंग्स वाले, ऑफलाइन ऑनलाइन वाले, सब के सब फाउंडेशन से टारगेट, टारगेट से सुपर टारगेट के नाम पे तुम्हें बहलाते हैं और तुम समय पर सिलेबस नहीं कराने वाले टीचर्स के पास आने वाले जूनियर्स के एडमिशन करा करके उसको बर्बाद करते हो और खुद भी बर्बाद होते हो। अच्छा है, करो बर्बाद, हो बर्बाद, बहुत बढ़िया, चलने तो यही सिलसिला, लेकिन मैं ये सिलसिला नहीं चलने दूंगा। मेरा एक ही मकसद है तुम्हारा रिजल्ट कराना और फिजिक्स को इस डर को मिटा देना, लंबे लंबे मेथड्स को रोकना और तुमको ये सिखा देना कि नीट स्पीड और एक्यूरेसी चाहता है। आज का topic dot product, dot product, dot product. इसका जो ये सबसे खतरनाक महातोप method, ये सिर्फ और सिर्फ आपको यहां पर जो मैं बोलूंगा आप उसको एकदम अभी जो दो मिनट में बोलूंगा DOT Product के बारे में, उसको आप एकदम ध्यान से, एकदम ध्यान से कान के दोनों दरवाजे खोल के सुनिए, अंदर डालिए और बंद कर लीजिए। जो बोल रहे हैं आप उसको अच्छी तरह से बस सुनिए। क्लियर? क्लियर? अब यहां देखो, जैसे DOT Product, सबसे पहली बात कि DOT Product क्या देगा, तो दो वेक्टर का DOT Product करते हैं, मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स का दो method, DOT Product और क्रॉस प्रोडक्ट। DOT Product क्या देता है? स्केलर क्वांटिटी देता है, यानी कि एक स्केलर फिजिकल क्वांटिटी आपको देगा।
मतलब डॉट प्रोडक्ट, दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट करने के बाद आपको जो एक क्वांटिटी मिलेगी, जैसे मान लीजिए सपोज that कि ए डॉट बी करने पे सी मिला, तो आप इस सी के ऊपर वेक्टर नहीं लगाएंगे क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ स्केलर क्वांटिटी है, तो सिर्फ सी छोड़ देंगे। ये रहा वेक्टर ए, ये रहा वेक्टर बी, दोनों वेक्टर के बीच का एंगल थीटा, तो ए डॉट बी बराबर हो जाता है ए बी कॉस थीटा, जिसमें ए क्या होता है, तो ए जो है सो वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड है, बी क्या है तो वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड है, थीटा क्या है तो थीटा वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल है। आया बात समझ में? अब यहां समझोगे बात को ध्यान से। डॉट प्रोडक्ट का जो सबसे खतरनाक रूल होता है, महातोप method, वो ये है कि आई वाले को हमेशा आई से गुना करना, जे वाले को जे से गुना करना, के वाले को के से गुना करना। अगर आई वाला जे से हुआ, के वाला आई से हुआ या जे वाला के से हुआ तो वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि अगर आई वाला आई से होता है तो आई का आई कैप या जे कैप या के कैप, तीनों के तीनों यूनिट वेक्टर से तीनों का मैग्नीट्यूड वन होता है। और ध्यान से सुन लो बात को, अगर आप I dot I करते हैं, आई कैप एक्स एक्सिस के तरफ, ये आई कैप एक्स एक्सिस के तरफ, दोनों आई कैप एक्स एक्सिस के तरफ, दोनों वेक्टर पैरेलल हो जाएंगे, दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री और कॉस जीरो डिग्री वन हो जाएगा। लेकिन अगर आपने I dot J किया तो एक एक्स एक्सिस पर, दूसरा वाई एक्सिस पर, दोनों के बीच का एंगल नाइन्टी डिग्री हो जाएगा, कॉस नाइन्टी जीरो हो जाएगा और दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा। और यहां से जो सबसे तूफानी महातोप method निकल के आता है कि अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हुए तो हमेशा ध्यान रखना उन दोनों वेक्टर का, दो वेक्टर तभी परपेंडिकुलर होंगे जब दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा। तीस सेकेंड के अंदर डॉट प्रोडक्ट को फिनिश, जिसको तुम झोला टांग के घूमते रहते हो और चार महीना पढ़ते हो, क्या पढ़ रहे हो जी? वेक्टर चल रहा है सर, वेक्टर। आया बात समझ में? तीस सेकेंड में, जिसको तुम तीन महीना में पढ़ता है। यहाँ समझ, वेक्टर ये देखो, कोई वेक्टर मान लो आपको आई कैप, जे कैप और के कैप के फॉर्मेट में दे रखा है, हमने आपको पढ़ाया है, डिटेल इसका बता चुके हैं आपको हम, है ना। और वेक्टर बी आपको दे रखा है B one I cap, B two J cap और बी थ्री के कैप। अगर इस दोनों इस तरह के फॉर्मेट में आपको वेक्टर दिखाई दे, है ना, two I cap, three J cap, four K cap, इस तरह से कुछ कुछ दिया रहेगा, अभी क्वेश्चंस करेंगे बहुत सारा तो आपको दिखेगा। और दोनों वेक्टर के बीच का एंगल आपको थीटा बोल देता है अगर निकालने के लिए, तो आपको क्या करना है, तो आपको इस दोनों वेक्टर का, है ना, दोनों वेक्टर के बीच का अगर एंगल निकालना है थीटा, तो इसके लिए फार्मूला लगाएंगे आप कॉस थीटा। क्लियर है? ये फार्मूला कहाँ से आया उसको भी हमने आपको दिखा दिया है, उसको प्रूव करके भी हम दिखा दिए। यहाँ पर आपको बस एक स्नैपशॉट रिकॉल करा रहे हैं अपन, ठीक है ना, और उसके बाद क्वेश्चन देखेंगे। आया बात समझ में?
तो कॉस थीटा का फॉर्मूला लगाते हैं बाबू दोनों आई वाला को। आप तो पहले जान चुके हैं कि आई वाला आई से होगा, जे वाला जे से होगा, के वाला के से होगा, दूसरे से किए खेले खत्म हो जाएगा उसका, जाने दो। आई वाला आई से होगा तो ए वन बी वन, ठीक है, फिर ये ए टू बी टू और फिर ये ए थ्री बी थ्री। दूसरी बात, अब पूरे ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड आप निकाल लीजिए, square root of A one square plus A two square plus A three square, और इसी तरह बी का निकाल लेते हैं। अब कान का दरवाजा खोल के एक बार फिर से सुन लो बात। कभी भी कोई वेक्टर अगर आई कैप, जे कैप या के कैप के फॉर्म में दिया है, इसका मतलब है कि सारे वेक्टर्स आपस में परपेंडिकुलर है। एक दो नहीं, अगर पाँचों सौ वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर है और उसके रिजल्टेंट का अगर मैग्नीट्यूड आपको निकालना हो तो सबका स्क्वायर कर दो, ऐड कर दो और स्क्वायर रूट लगा दो, बात खत्म। क्या कैंसिल होगा, एक दूसरे को कोई वेक्टर कैंसिल कर दिया सर तो क्या होगा, उतना भेजा तुम मत लगाओ। आया बात समझ में, जो बोल रहे हैं आप बात मानिए, आपको रिजल्टेंट आ जाएगा, आराम से आ जाएगा। क्लियर है? इसलिए ज़्यादा परेशान मत होइए, पीएचडी यहीं पे मत कर लीजिए आप। अब समझिएगा बात को, जैसे दो वेक्टर इस तरीके के फॉर्मेट पे अगर दो वेक्टर दिए रहे बाबू और बोले कि दो वेक्टर परपेंडिकुलर है, तो हमेशा ध्यान रखना दोनों वेक्टर का DOT Product जीरो हो जाएगा। परपेंडिकुलर होने का मतलब हुआ कि दोनों वेक्टर के बीच का एंगल 90 डिग्री हो गया, कॉस 90 जीरो होता है, तो ए बी कॉस थीटा में कॉस 90 जीरो करोगे तो खेल खत्म कर देगा, तो ए डॉट बी क्या हो गया, जीरो। दो वेक्टर तभी परपेंडिकुलर होंगे जब दोनों का DOT Product जीरो होगा। बात समझ में आई? दो वेक्टर अगर पैरेलल है तो दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री, तो कॉस जीरो वन हो जाएगा। तो दो वेक्टर अगर पैरेलल होंगे तो दोनों वेक्टर का DOT Product उस दोनों वेक्टर के मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के बराबर होगा। दो वेक्टर का DOT Product अगर दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर है तब, तो उस दोनों वेक्टर का DOT Product उस दोनों वेक्टर के मैग्नीट्यूड के सिंपल प्रोडक्ट के सिंपल मल्टीप्लीकेशन के बराबर होगा। बात समझ में आई? कंडीशंस क्या होंगे सुन लो। अगर यहाँ पर परपेंडिकुलर करते हो तो थीटा 90 लिखोगे, कॉस 90 जीरो, तो ये दोनों चीज़ क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो खत्म ना हो जाएगा जी। तो क्या आ जाएगा, A one B one plus A two B two plus A three B three बराबर जीरो, यानी कि इन दोनों का आई वाला का गुना, दोनों का जे वाला का गुना, दोनों का के वाला का गुना और सबको जोड़ जाड़ के जीरो। अगर पैरेलल हुआ तो दोनों के आई वाला का रेशियो, जे वाला का रेशियो और के वाला का रेशियो आपस में बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ देखोगे ए डॉट ए क्या हो रहा है, ए स्क्वायर, और A dot B plus C हमने लिखा था, इसको हमने खोल दिया, ब्रैकेट को ओपन कर दिए, A dot B plus A dot C, इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, यानी कि आपने क्या किया, ए वेक्टर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, बी में भी और सी में भी, दोनों को दे दिया। ठीक है, ए डॉट ए करने पर आपको क्या हुआ है, तो ए स्क्वायर हुआ है। एक और चीज़ ध्यान रखना बाबू, अगर आप ए डॉट बी लिखते हैं तो ए डॉट बी लिखने पर आपको क्या आता है जी, तो ए डॉट बी लिखने पर आता है ए बी कॉस थीटा, और अगर आप बी डॉट ए लिखते हैं तो बी डॉट ए लिखने पर आता है बाबू बी ए कॉस थीटा। दोनों स्केलर क्वांटिटी है, डायरेक्शन का कोई दिक्कत नहीं है, अपने को डायरेक्शन से तो मतलब ही नहीं है, तो इसका मतलब है कि ए डॉट बी और बी डॉट ए दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ठीक है ना, यानी कि कहीं पर अगर ए डॉट बी लिखा हो तो आप चाहें तो उसको बी डॉट ए से भी रिप्लेस कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
क्लियर? फिर से आपको हम रिकॉल कर दें, अगर दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट लेना हो तो ए डॉट बी करने पर ए बी कॉस थीटा, जिसमें ए जो है वो वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड है, बी वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड है, थीटा दोनों वेक्टर के बीच का एंगल है। दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर हैं तो हंड्रेड रूप से, है ना, हंड्रेड परसेंट रूप से दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा। क्लियर? और इस तरीके के दो वेक्टर दिया रहे आई जे के के फॉर्म में, तो इस तरीके से आप जो है सो दोनों वेक्टर का बीच का एंगल जो है सो फाइंड आउट कर सकते हैं, कॉस थीटा निकाल सकते हैं। हमेशा ध्यान रखना डॉट प्रोडक्ट में आई वाला आई के साथ, जे वाला जे के साथ और के वाला के के साथ ही रहेगा। अगर आपने आई को जे के साथ कर दिया, आई को के के साथ कर दिया, जे को के के साथ कर दिया तो खेल खत्म हो जाएगा, क्योंकि उस कंडीशन में दोनों वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो जाते हैं। और आप तो पहले ही जान चुके हैं दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट अगर परपेंडिकुलर है दोनों वेक्टर तो जीरो होगा। थोड़ा फास्ट है लेकिन इतना खतरनाक, चूँकि हम पहले ही इसका पूरा डिटेल डिस्कशन दे चुके हैं तो ये बड़ा एक अभी जो स्नैपशॉट दे रहे हैं हम, सीधी सी बात है, तो थोड़ा स्पीड तो रहेगा। अब क्वेश्चन करेंगे तो बड़ा आराम से करेंगे और ढेर सारा क्वेश्चन करेंगे जो आप देखे भी नहीं होंगे। आए बात समझ में? एकदम जीरो से स्टार्ट करेंगे, तुमको कुछ नहीं आता, हम ये मान करके चलेंगे। क्लियर? आ जाओ क्वेश्चन देखते हैं। आइए फटाफट फटाफट हम इस, इस क्वेश्चन को आप solve करते हैं। जो method बताए बस उसको दिमाग में रखना, सारा बन जाएगा। ठीक है, एकदम जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, एकदम जीरो से, मतलब खत, समझो कि खत्म क्वेश्चन सब, ये सब बेकार है, मतलब महा महारद्दी महा महारद्दी क्वेश्चन सब है ये सब। अब यहाँ देखो, यहाँ पर ए डॉट बी निकालना है, फॉर्मूला क्या होता है? तो फॉर्मूला होता है बाबू A B cos theta, A B cos theta. तो वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड कितना? तो तीन, बी का मैग्नीट्यूड कितना? तो चार, ठीक है। और कॉस थीटा, तो दो वेक्टर के बीच का एंगल जो कि तुमको दे रखा है सिक्सटी डिग्री, कॉस सिक्सटी कितना होता है? वन बाई टू, कैलकुलेशन कर लोगे छः न्यूटन आ जाएगा। ठीक है, आए बात समझ में। अब यहाँ देखो, यहाँ लिस्ट वन लिस्ट टू दे रखा है, आपको क्या करना है तो दोनों वेक्टर के बीच का जो है वो एंगल को बताना है कि दो वेक्टर के बीच का एंगल कितना होगा। समझ गए बात को? आपको यहाँ पे क्या करना है तो दोनों वेक्टर के बीच का एंगल बताना है कि क्या होगा। तो ये बहुत आसान सा बात है। यहाँ देखो पी डॉट क्यू बराबर पी क्यू है ना। एक चीज़ तो यहाँ पे पहले पकड़ लो, दो वेक्टर का dot product P dot Q बराबर जीरो, पी डॉट क्यू बराबर जीरो, इसका मतलब है कि इस दोनों के बीच का एंगल तो हंड्रेड परसेंट नाइन्टी डिग्री होने वाला है, मतलब तीसरा के लिए जो ऑप्शन है वो बी ही होगा। एक और चीज़ हमने पढ़ाई थी आपको कि अगर ए डॉट बी बराबर ए बी है तो दोनों वेक्टर पैरेलल होगा। केस टू जो पढ़ाए थे यहाँ पे अभी जस्ट, ए डॉट बी बराबर ए बी है तो इसका मतलब दोनों वेक्टर पैरेलल है तो दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री। तो यहाँ पर जो पी डॉट क्यू बराबर पी क्यू है तो इसका मतलब है कि इसका भी आंसर ए होगा, कंफर्म है। दो ऑप्शन देखो फटाफट एकदम लॉजिक से पकड़ में आ गया, कोई कैलकुलेशन नहीं करना।
अब यहाँ देखो पी डॉट क्यू बराबर माइनस पी क्यू, तो जरा सोचिए कि पी डॉट क्यू हमारे हिसाब से कितना होना चाहिए, तो हमारे हिसाब से होना चाहिए पी क्यू कॉस थीटा, और क्वेश्चन के हिसाब से है माइनस पी क्यू। तो हम लोग तो एक ही बात कर रहे हैं ना, और इसी पी डॉट क्यू को हम बोल रहे हैं P Q cos theta, question बाबा बोल रहे हैं कि नहीं माइनस पी क्यू, ठीक है। तो पी क्यू से पी क्यू साफ कर देंगे तो कॉस थीटा माइनस वन, और कॉस थीटा माइनस वन आने का मतलब थीटा कितना 180 डिग्री, यानी कि डी ऑप्शन, तो ऑटोमेटिकली इसका हो जाएगा सी ऑप्शन। अब बताओ कितना आसानी से, मतलब सिर्फ एक कैलकुलेशन हमको करना पड़ा, वो भी अगर आप मतलब थोड़ा सा होशियार है तो वो भी कुछ नहीं टच करना है आपको। अब यहाँ देखोगे इसमें हम एक प्रॉब्लम करते रहे, बाकी आप खुद कर लेंगे। ए डॉट बी बाबू बोला निकालने के लिए, तो आपको हम पहले बताए हैं क्या करोगे, इस तरह का आई जे के के फॉर्म में दिया रहे तो आई वाला आई से, जे वाला जे से और के वाला के से। तो आई का आई के कॉफिशिएंट से मल्टीप्लाई करो तो टू इंटू वन कितना हो गया टू, थ्री इंटू वन कितना हो गया थ्री, ठीक है, फोर इंटू वन कितना हो गया फोर, तो कितना हो गया तीन दो पाँच चार नौ, तो इसका आंसर आ जाएगा वो नौ। और जो भी यूनिट आवे नाइन, और आगे कुछ भी यूनिट हो सकता है, ठीक है। जैसे इसी को देख लो, अगर इसमें ए डॉट बी निकालना होगा तो क्या करेंगे बाबू, है ना, तो यहाँ देखोगे टू इंटू वन, दोनों के कॉफिशिएंट को ले लो जी, कितना हो जाएगा टू, फिर यहाँ वन इंटू टू कितना हो जाएगा टू, फिर यहाँ थ्री इंटू वन कितना हो जाएगा थ्री, तो ये कितना आ जाएगा बाबू सेवन। क्लियर। तो इस तरीके से जो है सो हम लोग डॉट प्रोडक्ट के क्वेश्चंस को डील करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं, धीरे धीरे हम लोग लेवल उठाते जाएंगे। चलिए अब यहाँ देखो इस सब क्वेश्चन को कैसे करना है। यहाँ भी वेक्टर किस फॉर्म में दे रखा है बताओ, तो यहाँ भी वेक्टर दे रखा है आपको आई जे के के फॉर्म में। देखोगे ध्यान से समझना, कॉस थीटा निकालने के लिए क्या बताए थे, आई वाला आई से, ऊपर तो आई है लेकिन नीचे आई नहीं है बाबू, ऊपर आई है नीचे आई नहीं है, यानी कि वन, यहाँ पर आई के का कॉफिशिएंट वन लेकिन यहाँ आई है ही नहीं, मतलब जीरो, ठीक है। तो वन इंटू जीरो प्लस यहाँ भी जे है यहाँ भी जे है, दोनों का कॉफिशिएंट वन है, तो वन इंटू वन प्लस यहाँ के नहीं है यहाँ के है, तो जीरो इंटू वन अपॉन इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, क्या बताए थे कि आई जे के के फॉर्म में रहे तो सबका स्क्वायर करके जोड़ करके रूट, स्क्वायर करके जोड़ करके रूट, तो करो तो करो स्क्वायर रूट वन का स्क्वायर अब प्लस वन का स्क्वायर, दिख रहा है दोनों के कॉफिशिएंट का स्क्वायर करके जोड़ करके रूट कर दिए, एग्जैक्टली यहाँ भी ऐसा ही करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ देखो ऊपर कितना आया वन, नीचे root two into root two two, root two into root two two, तो cos theta one by two, तो थीटा पता है तुमको सिक्सटी डिग्री। चलो इसमें आ जाओ, कॉस थीटा क्या करेंगे बाबू, आई वाला आई से three into three nine, four into four sixteen, plus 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 five into minus five minus twenty five. अब यहाँ पे भेजा लगाओ, यहाँ पर क्या करता है बहुत बच्चा कि नीचे में तुरंत लगेगा ए और बी का मैग्नीट्यूड लिखने, नहीं लिखना है भाई, सोलह नौ पच्चीस माइनस पच्चीस जीरो, नीचे तुम कुछ लिखोगे भागा दोगे जीरो मिलेगा।
सिंपल सी बात है। तो कॉस थीटा फाइनली क्या आने वाला है, जीरो। और कॉस थीटा जीरो कब होता है तुमको पता ही है, दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो होने जा रहा है यहाँ पर, तो, तो कॉस थीटा जीरो होने का मतलब है कि थीटा कितना होगा, दोनों के बीच का एंगल कितना आ जाएगा, 90 डिग्री। यहाँ देखो ये दोनों वेक्टर बोला गया कि पैरेलल है एक दूसरे के, तो क्या बताए थे कि आई का आई कैप के कोफिशिएंट का रेशियो, जे कैप के कोफिशिएंट का रेशियो और के कैप के कोफिशिएंट का रेशियो बराबर कर दो। आई कैप के कोफिशिएंट का रेशियो, जे कैप के कोफिशिएंट का रेशियो, के कैप के कोफिशिएंट का रेशियो बराबर कर दो। तो यहाँ देखो यहाँ टू है और यहाँ कितना है माइनस फोर, तो टू बाई माइनस फोर, वहाँ थ्री है यहाँ माइनस सिक्स, तो थ्री बाई माइनस सिक्स, यहाँ माइनस वन और यहाँ माइनस लेमडा, ये सब आपस में बराबर हो जाएंगे। किन्हीं भी दो को पकड़ के आप लेमडा निकाल सकते हैं, माइनस टू आएगा। If two vectors this and this, ये दोनों are perpendicular to each other, find alpha. क्या बताए थे कि जब दोनों परपेंडिकुलर रहे तो दोनों के DOT Product को जीरो करना है, या कंडीशन क्या लिखाए थे कि दोनों के आई कैप का कॉफिशिएंट का प्रोडक्ट, जे कैप के कॉफिशिएंट का प्रोडक्ट, के कैप के कॉफिशिएंट का प्रोडक्ट जोड़ करके जीरो। तो यहाँ होशियारी देखना, नीट का क्वेश्चन है, होशियारी क्या किया सो देखो, आई कैप को पहले लिखते हैं, जे कैप को बाद में लिखते हैं, के कैप को उसके बाद में लिखते हैं। लेकिन क्वेश्चन में क्या किया तो पहला वाला में तो ठीक फॉर्मेट था, पहला वाला वेक्टर में फॉर्मेट ठीक है, दूसरा में क्या किया है तो पहले जे कैप को लिख दिया ताकि तुम कंफ्यूज कर जाओ, समझ रहे हैं? मतलब तुमसे मिस्टेक करवाने के लिए ऐसा किया गया है। पहले जे कैप को लिख दिया, तुम जल्दबाजी में क्या करेगा टू इंटू फोर लिखेगा, आ जाएगा प्लस एट, लेकिन आना क्या चाहिए two into minus four minus eight. तो हम लोग तो ऐसा मिस्टेक कर नहीं सकते ना, आप हमसे पढ़ रहे हैं। Two into minus four minus eight है ना, three into four twelve, plus into plus plus, plus eight into alpha eight alpha बराबर कितना जीरो। कैलकुलेशन कर लेना, जो आना होगा वो आ जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बाबू। चलो यहाँ देखना, यहाँ क्या बोल रहा है, if for two vectors vector A and vector B, है ना, दो वेक्टर है वेक्टर ए और वेक्टर बी, उनका सम जो है वो परपेंडिकुलर है। बस ये देखते ही कान खड़े हो गए, परपेंडिकुलर है तो डॉट, इसका सम ये वाली, ये जो ए प्लस बी, इसको कुछ भी वेक्टर मान लो, आर वेक्टर मान लो, सी वेक्टर मान लो, कुछ भी मान लो, ये परपेंडिकुलर है to the difference A minus B, to the difference A minus B, difference A minus B, तो vector A minus vector B, ठीक है, vector A minus vector B, तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगा जीरो। दोनों वेक्टर के मैग्नीट्यूड का रेशियो बताना है, find ratio of their magnitudes. अब यहाँ देखो, पहले क्या बताए थे अभी, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को बताए थे ना, तो ए डॉट ए, इस ए को पहले इस ए से, तो ए डॉट ए, फिर ए को बी से, तो माइनस ए डॉट बी, फिर बी की बारी तो प्लस बी डॉट ए, ये बी और ये ए पॉजिटिव है, plus minus minus B dot B बराबर कितना, ज़ीरो। आपने अभी जस्ट पढ़ा, प्रॉपर्टी में पढ़ाए थे कि ए डॉट ए क्या होता है, ए स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा बाबू, A square. A dot B और बी डॉट ए आपस में बराबर होते हैं, ये भी बताए थे, तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस बी स्क्वायर बराबर जीरो। जब A dot A A square हो सकता है तो B dot B B square क्यों नहीं हो सकता, बताओ, है कि नहीं। तो यहाँ से हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर, यानी कि ए और बी का जो मैग्नीट्यूड आएगा उसके ratio one is to one, यानी कि वन बाई वन। क्लियर। अब यहाँ देखो जो इस तरह का प्रॉब्लम आएगा ना बाबू कि एफ बराबर four I minus three J, मतलब आई जे के के फॉर्म में वेक्टर दिया है और आपसे बोलेगा कि कोई ऐसा वेक्टर बताओ जो इसके परपेंडिकुलर हो, तो आपने क्या पढ़ा है कि अगर कोई भी ऐसा वेक्टर जो कि इस पे किसी दूसरे वेक्टर पे परपेंडिकुलर है तो निश्चित रूप से उसका डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ देखो ऑप्शन से पकड़ना पड़ेगा, यहाँ आई वाला आई से अगर डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो चार इंटू चार सोलह और थ्री इंटू थ्री नौ, तो सोलह माइनस नौ सात हो गया, तो ये जीरो नहीं दे रहा है तो ख़त्म, ठीक है। फिर छः चौका चौबीस, तो ये भी जीरो नहीं दे रहा है तो ख़त्म। फिर यहाँ देखो I dot K zero, J dot K zero, तो ये ऑप्शन क्या है, सही है। एक को तो हमको चाहिए, अब आगे हम कुछ ही देखेंगे बताओ। दूसरा ये भी तरीका था, आप ये सोच सकते थे कि आई कैप और जे कैप, ये जो फोर्स वेक्टर है इसमें आई कैप और जे कैप है, यानी कि ये वेक्टर एक्स वाई प्लेन में होगा। आई कैप का मतलब एक्स एक्सिस, जे कैप का मतलब वाई एक्सिस, यानी कि ये force vector X Y plane में होगा, तो एक्स वाई प्लेन के परपेंडिकुलर कौन सा वेक्टर हो सकता है, जेड एक्सिस, सीधी सी बात है, है ना। और परपेंडिकुलर क्यों खोज रहे हैं, क्योंकि हमको क्वेश्चन बोल रहा है कि परपेंडिकुलर टू एफ, तो वो जेड एक्सिस होगा। जेड एक्सिस मतलब के कैप, चारों ऑप्शन में से सिर्फ इसी में के कैप है, तो यही ऑप्शन सही है। देख जुगाड़ देख रहे हो तुम। अब यहाँ देखो ये दोनों वेक्टर अगर परपेंडिकुलर है तो अल्फा कैसे निकालेंगे, पहले बताएँ आई वाला आई से, तो वन इंटू टू कितना हो जाएगा बाबू बताओ, टू हो जाएगा। फिर टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। अल्फा इंटू माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस अल्फा हो जाएगा इक्वल टू जीरो, तो यहाँ से अल्फा आ जाएगा बाबू एट। इसी तरह इसको भी आप कर सकते हैं, दोनों परपेंडिकुलर हैं, ए और बी दोनों परपेंडिकुलर हैं, तो ए का पॉजिटिव वैल्यू बताना है स्मॉल ए का। देखोगे ए डॉट ए क्या हो जाएगा बाबू, A square, A into two क्या हो जाएगा, minus two A, plus three into minus one क्या हो जाएगा, माइनस थ्री, बराबर कितना हो जाएगा, जीरो। क्यों हो जाएगा, क्योंकि दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो है। अब यहाँ क्या लिखेंगे, इसको फैक्टराइज कर दो ना बाबू, है ना, तो क्या लिखोगे, A minus three into A plus one समझ रहे बात को? A minus three into A plus one बराबर जीरो। जब कैलकुलेशन करोगे तो तुमको साफ साफ दिखाई देगा ए की वैल्यू प्लस थ्री और ए की वैल्यू माइनस वन। तो अपने को पॉजिटिव पकड़ना है तो प्लस थ्री मेरा आंसर हो जाएगा और माइनस वन मेरा रॉन्ग हो जाएगा। क्लियर है? तो ये था कुछ क्वेश्चंस आपको DOT Product से रिलेटेड। अब और लेवल को हम लोग थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ध्यान से देखते जाइएगा और क्वेश्चन को नोट करते जाइए। चलिए अब यहाँ देखो, ये क्वेश्चन ये भी नीट में पूछा हुआ है, देखोगे ध्यान से क्या कर, क्या बोल रहा है कि इस वेक्टर का है ना, ये वेक्टर परपेंडिकुलर है या इस वेक्टर का परपेंडिकुलर क्या है बताओ, ये वेक्टर किस पर परपेंडिकुलर है, इज परपेंडिकुलर टू। तो यहाँ से एक बात तो क्लियर है कि ये वेक्टर में आई कैप और जे कैप है तो 100% इसका जो वेक्टर परपेंडिकुलर है वो के कैप वाला तो निश्चित रूप से है, तो सी ऑप्शन तो 100% है। अगर सिंगल करेक्ट ऑप्शन है और डी में ऑल नहीं लिखा होता तो मेरा आंसर मिल चुका, ठीक है, डी में अगर ऑल नहीं लिखा है तो मेरा आंसर तो मिल चुका है। लेकिन अगर मान लो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है या फिर डी में ऑल लिखा हुआ है जो कि यहाँ है, तो हमको देखना पड़ेगा, फिर तो ऑप्शन भी चेक करना पड़ेगा। तो देखोगे पहला ऑप्शन को चेक करते हैं, अगर ये परपेंडिकुलर होगा तो इस दोनों का DOT Product जीरो होगा। अगर ये वेक्टर ए ऑप्शन वाला वेक्टर इस वेक्टर पे परपेंडिकुलर हुआ तो दोनों का DOT Product जीरो होगा। तो दोनों के आई कैप वाले को गुना कर दो, A, A cos theta into B sine theta कितना हो जाएगा, A B sine theta cos theta plus minus minus B sine theta A cos theta, तो ये भी हो जाएगा A B sine theta cos theta यानी कि जीरो, यानी कि ऑप्शन ए भी सही है। अगर सिंगल करेक्ट वाला क्वेश्चन है तो ए भी सही है, सी भी सही है, आंख बंद करके डी में मार दो, खेल खत्म हो गया, जरूरतें नहीं है आपको बी को चेक करने का। बी को भी तुम ऐसे ही चेक करके देख लेना, वही आएगा। अब बोला कि ये दोनों वेक्टर जो है वो परपेंडिकुलर है, तो निश्चित रूप से दोनों का जो DOT Product होगा वो क्या हो जाएगा बाबू बताओ, तो दोनों का DOT Product जो है वो जीरो हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो अब खोलो, ओपन करो, है ना, vector A dot five A vector, ठीक है, फिर ए को इससे भी करेंगे तो minus A dot four B, तो vector A dot four B vector plus plus into plus है ना, two B vector dot five A vector plus minus minus two B vector dot four B vector बराबर जीरो। तो यहाँ देखो, यहाँ एक ए वेक्टर का कॉफिशिएंट वन है तो ये फाइव है, यहाँ ए वेक्टर कॉफिशिएंट वन है, यहाँ फाइव, तो फाइव और ए डॉट ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर।
माइनस, यहाँ देखो ये फोर आ जाएगा ऐसे ही बाहर, ए डॉट बी क्या होगा बाबू, तो A B cos theta plus five into take two कितना हो जाएगा टेन, बी डॉट ए क्या हो जाएगा, तो उसको भी हम लोग लिख सकते हैं ए बी कॉस थीटा, ठीक है, माइनस टू इंटू फोर कितना हो गया बाबू एट, अब बी इंटू बी हो गया बी स्क्वायर। अब आपको पता है कि ए और बी का मैग्नीट्यूड वन है बाबू, ठीक है, तो यहाँ वन करोगे तो फाइव और यहाँ कितना हो जाएगा माइनस एट, है ना, ए के जगह वन पुट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा जी, तो ये हो जाएगा बाबू प्लस फाइव, ये कितना हो जाएगा minus four cos theta, A और बी दोनों वन है ना, तो माइनस फोर कॉस थीटा और यहाँ टेन कॉस थीटा, तो plus six cos theta, plus six cos theta और माइनस एट बराबर कितना जीरो। तो यहाँ से कितना आ गया माइनस थ्री, उधर जाएगा तो प्लस थ्री, है ना, तो कॉस थीटा आ गया बाबू थ्री बाई सिक्स, यानी कि वन बाई टू, मतलब कि थीटा कितना साठ डिग्री। देख रहे हो कितना इजी क्वेश्चन है, अगर आप हमारे लॉजिक को फॉलो करते हैं तो आपके लिए बड़ा आसान साबित तो होगा। देख रहे हैं ना क्वेश्चन का लेवल कैसे धीरे धीरे उठा लिया हमने। अब यहाँ ध्यान दोगे, अगर मान लीजिए आपको बोलता है वर्क निकालने के लिए, तो ध्यान रखना बाबू, हमने बताया भी है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट वर्क होता है, फोर्स और डिस्प्लेस डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट वर्क होता है, और फोर्स और वेलोसिटी का डॉट प्रोडक्ट पावर होता है। फोर्स और वेलोसिटी का डॉट प्रोडक्ट पावर होता है। तो यहाँ देखोगे बोला कि फोर्स क्रिएटेड बाय इंजन, कोई इंजन फोर्स क्रिएट कर रहा है, है ना, तो कितना फोर्स क्रिएट किया, तो ये फोर्स है minus I plus J plus two K newton और velocity two J cap plus K cap, velocity two J cap plus K cap, यानी कि इसमें आई कैप नहीं है। तो अगर पावर चाहिए तो लिखना पड़ेगा बाबू vector F dot vector V, है ना, फोर्स और वेलोसिटी का डॉट प्रोडक्ट, आई वाला आई से, तो आई तो वेलोसिटी में है ही नहीं तो भूल जाओ, है ना, तो पावर बराबर जीरो। यहाँ देखोगे जे वाला जे से, तो यहाँ प्लस वन यहाँ प्लस टू, तो कितना हो जाएगा plus two, plus one into plus two plus two. फिर यहाँ के का कॉफिशिएंट टू, यहाँ पे वन, तो यहाँ भी कितना हो जाएगा टू, तो टोटल मिला के कितना आ गया बाबू फोर। और पावर का यूनिट क्या होता है वाट, तो फोर वाट। बात समझ में आया, कितना इजी क्वेश्चन आप देख रहे हैं ना, ठीक है ना। और क्वेश्चन आपको हम करके दिखाते हैं, ध्यान से देखिएगा। चलिए बाबू आइए, ये कुछ आखिरी सवाल हम लोग देख लेते हैं आज के वीडियो का। ये भी क्वेश्चंस आपको नीट एग्जाम में आ रखे हैं सारे के सारे। यहाँ देखिएगा, बोला कि ये दोनों वेक्टर जो है वो टाइम का फंक्शन है, है ना, फंक्शंस ऑफ टाइम, बहुत बढ़िया। बोला कि टाइम की कौन सी ऐसी वैल्यू होगी जब ये दोनों वेक्टर एक दूसरे पर ऑर्थोगोनल होंगे। तो ये जो वर्ड नया यूज कर दिया ऑर्थोगोनल, इसका कुछ मतलब नहीं होता है। ऑर्थोगोनल का मतलब होता है परपेंडिकुलर, ठीक है। तो आप तो पता है आपको कि दो वेक्टर परपेंडिकुलर है तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो। तो यहाँ देखो cos omega t into this, है ना, cos omega t Into cos omega t by two, I वाला आई से, है ना, plus sine omega t into sine omega t by two बराबर zero. Cos A into cos B plus sine A into sine B, उस तरह का फॉर्मूला बन गया। तो क्या लिख देंगे इसको, cos A minus B, cos A minus B का ये फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, cos A into cos B plus sine A into sine B बराबर। इस जीरो को क्या हम लोग कॉस पाई बाई टू लिख सकते हैं, कॉस 90 डिग्री बिल्कुल लिख सकते हैं। तो कॉस से कॉस साफ हो गया, तो कितना बचा, ओमेगा टी बाई टू बराबर पाई बाई टू, टू से टू साफ, तो कितना आ गया बाबू, तो टी बराबर पाई बाई ओमेगा। क्लियर। तो ये आपको एक क्वेश्चन का आंसर फटाक से मिल गया। यहाँ पर फोर्स दे रखा है, वेलोसिटी दे रखा है, पावर मांग रहा है। तो पावर बराबर क्या पढ़े हो, तो फोर्स का वेलोसिटी से डॉट प्रोडक्ट, तो आई वाला आई से कितना हो गया 120, 60 गुने दो प्लस माइनस माइनस पंद्रह चौका साठ और ये माइनस पंद्रह, तो साठ और पंद्रह पचहत्तर, एक सौ बीस में से पचहत्तर चला गया, पैंतालीस वाट, पावर का यूनिट वाट। इसमें वर्क निकालना, देखो कैसा कैसा इजी इजी क्वेश्चन पूछता है, नहीं है ना। फोर्स एफ डॉट एस क्या करेंगे, आई वाला आई से तो three into one three, minus two into plus three minus six, plus five into minus two minus ten, तो minus six minus ten minus sixteen, उसमें से प्लस थ्री गया तो माइनस थर्टीन जूल। वर्क का यूनिट होता है बाबू जूल, और ये माइनस आया मतलब निगेटिव वर्क है। क्लियर। वर्क पावर एनर्जी वाला प्लेलिस्ट में आप देखिएगा तो वहाँ एक्सप्लेन किया हुआ है कि निगेटिव वर्क क्या है और पॉजिटिव वर्क क्या है। क्लियर। डॉट प्रोडक्ट का हमने एक बहुत ही शानदार लेक्चर जबरदस्त स्नैपशॉट के साथ और बहुत सारे क्वेश्चन के साथ आपको हमने करके दिखाया। इतना ही क्वेश्चन करने के लिए आप झोला लेकर दौड़ दौड़ते रहते हैं बाबू, ठीक है ना। खैर तो सब छोड़िए हटाइए, क्या बोला जा सकता है, लेकिन हम आपके सिर्फ रिजल्ट के लिए सोच रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करो चैनल को, ठीक है ना। नहीं भी करने का इच्छा हो कोई बात नहीं, फ़ायदा उठाइए कंटेंट का और सिलेक्शन लीजिए, ठीक है ना, सिलेक्शन लीजिए, ये हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके लिए भी। क्लियर। मिलते हैं बाबू नेक्स्ट वीडियो में डॉट प्रोडक्ट के और भी बढ़िया खतरनाक कॉन्सेप्ट के साथ, ज्योमेट्रिकल कॉन्सेप्ट के साथ, इसका यूज के साथ हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, उसमें भी बहुत सारे numericals को हम लोग डील करेंगे। Thank you.